हेलो दोस्तों, devotion institute में आप सभी का स्वागत है। अगर आप लोग ग्रेजुएट हैं और छह महीने जचकर मेहनत करने को तैयार हैं तो सुनहरा अवसर आप सबके सामने है। एक सरकारी नौकरी आप पा सकते हैं। आप चाहे तैयारी कर रहे हो एसएससी की, railway या किसी और exam की, लेकिन अगर आपके हाथ में एक सरकारी नौकरी आ जाती है तो आपका कॉन्फिडेंस बहुत ऊंचा हो जाता है और फिर आप जो चाहें वो आसानी से पा सकते हैं। IBPS Clerk ने जो रिवाइज्ड नोटिफिकेशन जारी किया है सात तारीख को, दो दिन पहले, और ये जो अप्लाई करना है वो सत्ताईस तारीख तक चलेगा, एडिट करना और बाकी सब कुछ। अब देखिए, अक्टूबर में रिवाइज्ड नोटिफिकेशन है, दिसंबर के अंदर ही आपका जो प्री exam है वो निकलना है और जनवरी के अंदर आपका मेंस exam होना है और अप्रैल 2022 में सब कुछ कंप्लीट यानी अलॉटमेंट तक हो जाएगा। आप काउंट कर लीजिए, पूरे पूरे छह महीने में सारी प्रोसेस पूरी होती है। जरा बहुत ही जल्दी से देखते हैं, जरा देखो, और फिर मैं आपको बताता हूं स्ट्रेटेजी क्या फॉलो करनी है। आप देखो, आपको कुछ तो कुछ तो तपस्या करनी पड़ेगी, कुछ तो आहुति देनी पड़ेगी, कुछ तो मेहनत करनी पड़ेगी, और छह महीने अगर आप जच कर दे दें और उसके बाद में आपको अगर एक नौकरी मिल जाए तो उसमें बल्ले बल्ले है, मजा ही मजा है। और इस exam के लिए मैं आपको तैयारी भी करवाऊंगा। लेटर ऑन मेरे लगातार बीच बीच में वीडियोस आते रहेंगे, reasoning कैसे करें, maths कैसे करें, Mock test कैसे दें और बाकी सब कुछ। जरा देखिए, सात से लेकर सत्ताईस तारीख तक ये आपका नोटिफिकेशन का टाइमिंग है। ऑनलाइन जो प्री का exam है वो आपका होना है दिसंबर के अंदर। थोड़ी reasoning लगाते हैं, जो रिजल्ट निकाल रहे हैं प्री का वो निकाल रहे हैं दिसंबर या जनवरी के अंदर। आप बताइए, दिसंबर अगर लास्ट में exam हुआ तो फिर रिजल्ट लास्ट में कैसे आ पाएगा, दोनों चीजें एक साथ? तो ऐसे चांसेस बनते हैं कि exam आप ये मानकर चलिएगा कि दिसंबर की किसी भी तारीख को हो सकता है। तो आपके पास अक्टूबर, अभी हमारे पास आज दस तारीख है, तो अक्टूबर हमारे पास इक्कीस दिन बाकी है, पूरा नवंबर हमारे पास बाकी है, बस इतना ही है। तो करीब करीब हमारे पास डेढ़ दो महीने का टाइम है जिसमें हमें प्री की जबरदस्त तैयारी करनी है। मैं मानता हूं प्री का exam क्वालिफाई होता है, लेकिन आजकल क्वालिफाई मार्क्स भी तो कट ऑफ ऊपर जा रही है और अपन को फुल प्रूफ काम करना है, तो क्वालिफाई नहीं, हम कोशिश करेंगे उस exam को टॉप करें। वैकेंसीज काफी हैं, सात हजार आठ सौ पचपन वैकेंसीज काफी होती हैं। अब जरा देखिएगा, मेंस का जो टाइम दिया इन्होंने वो दिया जनवरी और फरवरी के अंदर। आप सोचो अगर रिजल्ट ही जनवरी में आएगा तो मेंस जनवरी में कैसे होगा? तो ये जो भी है थोड़ा बहुत ऊपर नीचे चलेगा, लेकिन जनवरी या फरवरी में आपका मेन exam हो जाएगा और उसके बाद रिजल्ट आने से लेकर अलॉटमेंट तक का सारा प्रोसेस अप्रैल 2022 में कंप्लीट होगा। मेरे के, मेरे हिसाब से जो भी सरकारी एग्जाम्स होते हैं उनके अंदर जो सरकारी बैंकों का प्रोसेस है वो सबसे ज्यादा फास्ट होता है। आप देखिए railway के एग्जाम्स, चाहे वो एनटीपीसी की बात करें, ग्रुप डी की बात करें, अरे नोटिफिकेशन कब से आया हुआ है, पूरा नहीं हो पा रहा। एसएससी का आप देखो दो दो तीन तीन साल डिले चल रहा है और यहां पर आप देखिए छह महीने में सब कुछ खत्म हो रहा है। तो मैं कहता हूं अगर आप इसके लिए प्रिपेयर नहीं भी हैं, अरे तैयारी तो मोर और लेस थोड़ा सा लेवल बढ़ाना पड़ेगा, ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन आपको कैसे भी करके ये मौका अपने हाथ से नहीं जाने देना चाहिए। अब जरा देखिएगा यहां पर एज आपकी जो है वो 20 साल और 28 साल होनी चाहिए। कट ऑफ डेट आपकी 1 जुलाई 2021 है। ये सारी चीजें आप नोटिफिकेशन में देख सकते हैं। तो यहां पर 2 मिनट में खत्म करते हैं इस काम को। तो आगे देखिए जो प्री exam होता है, जो प्री exam होता है वो केवल इंग्लिश का, maths का और reasoning का होता है। इंग्लिश के 30 क्वेश्चन है, maths के 35 और आपका reasoning का भी 35। और ये जो exam है देखो स्टार लगा हुआ है लैंग्वेज के लिए, वो क्यों लगा हुआ है? ताकि ये आप जिस भी स्टेट से अप्लाई कर रहे हैं वहां की लोकल लैंग्वेज में आप दे सकते हैं। लेकिन सावधान, अगर आपने कल को ऐसा सोचा कि गुजरात में वैकेंसीज ज्यादा है और वहां पर तीन ऑप्शन मिल रहे हैं आपको, गुजराती, हिंदी और इंग्लिश, आपने वहां पर हिंदी या इंग्लिश में अटेम्प्ट कर लिया और गुजरात से अप्लाई कर लिया, लेकिन बाद में आपका लैंग्वेज टेस्ट भी होगा, इसलिए सावधान होने की जरूरत है। आप जिस भी स्टेट से अप्लाई करें, क्लेरिकल काडर की जो वैकेंसी होती है वो हमेशा स्टेट वाइज होती है, तो आपको वहां की जो लोकल लैंग्वेज वो लिखना, पढ़ना और बोलना ये तीनों आना चाहिए। वो आपका टेस्ट लेंगे, ध्यान दीजिएगा और ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंट मत बनिएगा, इस बात का ध्यान रखना है अपन को। अब जरा देखिएगा, कुछ लोग क्या होते हैं ना, केवल यह देखकर कि किसी स्टेट से वैकेंसीज बहुत ज्यादा है हम अप्लाई कर देते हैं, लेकिन हमें यह भी देखना चाहिए कि वहां की जो लोकल लैंग्वेज है वो हमारी पकड़ में है या नहीं है। हर चीज बहुत जरूरी है, क्योंकि बाद में जाकर कुछ चक्कर हो जाए और हमारा सिलेक्शन नहीं हो लास्ट मोमेंट, तो वो अच्छी बात नहीं है। इसी तरह से जरा देखिए मेंस एग्जामिनेशन, मैं आपको बताता हूं प्री exam केवल क्वालिफाइंग नेचर का होता है, केवल क्वालिफाई, और मेंस की बात करेंगे तो यही आपके मेरिट बनाता है। मेंस exam 200 मार्क्स का है, यहां पर जीके भी जुड़ जाती है, जीके का कोई भी जो भी स्टेट है उसका लैंग्वेज 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स के, आपकी इंग्लिश 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स के, लेकिन आपकी जो reasoning है वो 50 क्वेश्चन 60 मार्क्स के, और maths के 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स के। ये सेक्शनल सेपरेट आपको टाइम मिलता है क्योंकि कंप्यूटर बेस्ड exam है आजकल सारे के सारे। आगे हम बात करें लेटर ऑन ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पर क्या है, आपने जो प्री दिया, मेंस दिया, दोनों के अंदर जो आपकी नेगेटिव मार्किंग है उसका भी आपको ध्यान रखना है, क्योंकि एक बटा चार, वन बाई फोर आपकी नेगेटिव मार्किंग है। इसीलिए हम जो करते हैं वो बिल्कुल सही करने की कोशिश करते हैं। एक बार जरा मेरे साथ जरा ध्यान दीजिएगा। देखो, अगर मैं प्री की बात करता हूं, अगर मैं प्री की बात करता हूं तो आपको ध्यान देने वाली क्या बात है, आपका जो maths है, ध्यान दीजिएगा, जो maths है उसमें 35 क्वेश्चंस हैं। आप टारगेट बनाइएगा कि आपके 30 और 35, यानी कि मिनिमम 30 तो चाहिए ही चाहिए, कुछ भी हो जाए, और 35 तक की हम कोशिश करेंगे। क्यों नहीं हो सकता गणित के अंदर? अरे maths में नहीं होगा तो किसमें होगा? पूरे में से पूरे क्यों नहीं आ सकते? इतने सारे बच्चे Mock test मेरे सामने देते हैं, आते ही है ना। जब किसी और के आ सकते तो हमारे भी आ सकते हैं। आप अगर किंतु परंतु और इससे कंफ्यूजन में रहेंगे, पहले से डाउट में रहेंगे, फिर जिंदगी में कुछ नहीं हो सकता। इसीलिए आप ध्यान दीजिएगा। इसी तरह से reasoning, reasoning की मैं बात करूं तो 35, एक मैं वीडियो अलग से बना दूँगा, इसमें अभी अपन इसको नहीं इन्वॉल्व करते कि maths को पूरा प्रिपेयर कैसे करना है, एक एक चीज, चाहे वो अरिथमेटिक हो, चाहे वो डेटा इंटरप्रिटेशन हो, क्योंकि एडवांस maths बैंक के किसी भी exam में नहीं आती है, है ना। तो अपन बात कर लेंगे reasoning, maths, इन सब के बारे में अलग से सेपरेटली। अभी तो अपन बात करते हैं इस मेन अपॉर्चुनिटी के बारे में कि इसको ग्रैब कैसे किया जाए ताकि हम मेंटली प्रिपेयर हो उसके लिए और आगे बढ़ सके। जरा देखिएगा reasoning, देखो मैंने अपने अनुभव से पाया बहुत ज्यादा लोग ऐसे, आप देखिएगा, आपको सबसे बड़ा एग्जाम्पल बताता हूं। जब मैं सिविल सर्विसेज की बात करता हूं, यूपीएससी जो exam लेता है, अगर 1000 वैकेंसीज हैं, 1000 सिलेक्शन हुए, तो आपको 1000 में से कम से कम 50-60% ऐसे लोग मिलते हैं जो ऑलरेडी किसी गवर्नमेंट या किसी बहुत अच्छी जॉब में थे। क्यों? क्योंकि उसकी वजह से उनका कॉन्फिडेंस बहुत बढ़ गया। कुछ लोग ऐसा कसम खा लेते, बुरा मत मानिएगा, लेकिन मैं रियलिटी बोल रहा हूं, कुछ लोग कसम खा लेते साहब क्लेरिकल का मेरे को तो नहीं देना exam, मैं तो ऑफिसर कैडर का ही दूँगा। अनफॉर्चुनेटली वहाँ नहीं हुआ तो दिक्कत हो जाती है। अरे भाई exam देने के लिए बोल रहा हूँ ना, जीवन भर वो नौकरी करने के लिए थोड़ी बोल रहे हैं अपन। हद मार के क्या होगा, जब सिलेक्शन मिल जाए तो छोड़ देना भाई, यही तो हो सकता है ना। लेकिन सिलेक्शन मिल जाए, और देखो क्या होता है, मैं आपको बताऊँ, मैं ये नेगेटिव नहीं बोलना चाहता कि किसी की आप सीट खराब करो, लेकिन क्या होता है जब तक, अरे ये तो राइट बनता है ना, हमारा अधिकार है अपने आप को प्रमोशन लाना, तो ऐसा होता नहीं है क्या? जब हम क्लेरिकल में आते हैं और उसके बाद ऑफिसर में सिलेक्शन तो छोड़ देते हैं, उसमें चले जाते हैं, और फिर आगे जाते तो आगे जाते ही रहते हैं, ऐसा ही होता है, ऐसा होना चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं है कि एक लेवल सेट कर लिया उससे नीचे पे जाना ही नहीं है, बिल्कुल नहीं। अब जरा देखिएगा, और एक चीज मैं आपको बताऊँ, चूँकि मैं खुद एक बैंकर रह चुका हूँ, तो बैंकिंग का तो नस नस मुझे पता है, नस नस पता है, पता नहीं कितने हजारों स्टूडेंट्स मेरे पढ़ाए हुए बैंकों में नौकरी कर रहे हैं। बहुत सारे ये अपॉर्चुनिटी मिलती है हमारे को।
क्लेरिकल <coughs> में सिलेक्शन के बाद किसी बैंक में दो साल की पॉलिसी है और अधिकतम चार साल की पॉलिसी है, यानी एज ए clerk आपने चार साल नौकरी की तो आप पीओ के लिए स्केल वन के लिए तो ऑलरेडी एलिजिबल है। और आपको बता दूं, मैं आपको एक वीडियो बनाकर डिटेल में बता दूंगा, स्केल वन से स्केल टू यानी कि मैनेजर, उसके बाद में आपका senior manager, scale four chief manager, scale five AGM, scale six DGM, scale seven GM. Banking is the only sector in which you can promote up to GM level from the clerical cadre if you have the capability. It is possible. बहुत ही फास्ट प्रमोशंस होते हैं जो मुझे लगता है मेरी जानकारी के हिसाब से और किसी सरकारी नौकरी में नहीं होते। अब जरा देखिए, reasoning के जो पैंतीस क्वेश्चन है, हम टारगेट बनाएंगे तीस से पैंतीस का, बिल्कुल बनाएंगे। मैं आपको बताऊं, यहां पर आजकल पजल्स बहुत ज्यादा आ रही हैं, तो मैं आपको एक राय दूंगा, बीच में आप देखिए स्पेसिफिक बैंकिंग के लिए तो नहीं, लेकिन reasoning और maths के करीब करीब मैंने, क्योंकि टोटल सेशन से करीब पांच सौ सेशंस devotion के यूट्यूब चैनल पर ऑन एन एवरेज बीस हजार व्यूज डेली मुझे देखने को मिल रहे हैं पुराने वीडियोस के। अब देखो कितने सारे बच्चे देख रहे होंगे, तो आप उसका फायदा उठाइए। हर चैप्टर, चाहे आप maths का लें चाहे reasoning का लें, हर चीज माइन्यूटली ऑलरेडी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट devotion के यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है, आप उसका फायदा उठा सकते हैं। और स्पेसिफिक बैंक के लिए, इस exam के लिए और अदर एग्जाम्स के लिए मैं बिल्कुल पुराने सालों के पेपर्स कैसे अटेम्प्ट करने और सारी चीजें लेकर के आपसे बात करता रहूंगा। अब जरा देखिए, जो हमारा तीसरा इंग्लिश, इस इंग्लिश में क्या कर सकते हैं हम लोग, इंग्लिश के जो तीस क्वेश्चंस हैं, आप टारगेट बनाइए कि आपको बीस से लेकर के पच्चीस मार्क्स आने चाहिए, बीस का टारगेट बनाइए। आप जरा देखिएगा, आप देखिए <clears throat> कलाम साहब ने कहा कि सपने वो नहीं होते जो नींद में आते हैं, सपने तो वो होते हैं जो हमें नींद लाने नहीं देते, यानी नींद आने नहीं देते, हमें बिल्कुल उलझा देते हैं, हमारे को बिल्कुल हमारी नींद उड़ा देते हैं। मैं एक बात बोलता हूं हमेशा, मैं मेरा बिल्कुल पेट डायलॉग है बाईस साल से, मैं कहता हूं हर बच्चे को अपने जीवन काल में एक बार exam को टॉप करने की कोशिश करनी चाहिए। अगर मैं इस साइड में जाता हूं तो ये मेरा मिनिमम साइड आता है अस्सी मार्क्स का, कितना आता है पता है? अस्सी मार्क्स का, और इधर मेरा आता है ये तो पचानवे मार्क्स का है। मैं आपको बता रहा हूं आज तक, आज तक किसी भी क्लेरिकल कैडर के exam में आप कट ऑफ देख लीजिएगा, सारा कुछ अवेलेबल है, आपको गूगल पर हर चीज अवेलेबल है, बहुत ज्यादा जाने की जरूरत नहीं है। किसी भी exam का देखो, चंडीगढ़ से कट ऑफ काफी ऊपर जाती है, आंध्र प्रदेश से कट ऑफ काफी ऊपर जाती है, दिल्ली से कट ऑफ काफी ऊपर जाती है। लास्ट ईयर दो हज़ार बीस में तो राजस्थान से भी अठहत्तर पॉइंट दो पाँच की थी जनरल की, लेकिन फिर भी कभी भी कट ऑफ इसके ऊपर नहीं गई। अब इसके लिए क्या होगा, आपको बहुत ही मंथन करना पड़ेगा, एक एक चीज की तह में जाना पड़ेगा। हमने सबसे आसान क्या ले लिया है, हमारी जिंदगी को ले लिया, बहुत आसान चलता फिरता बना लिया इसको। अरे सिलेक्शन कैसे नहीं हो सकता? आप सात हजार आपके पास 7855 वैकेंसीज हैं। मैं आपको कहता हूं आप इसको ऐसा मान के चलिए कि आपके पास केवल 55 वैकेंसीज हैं। अब तैयारी करो, क्या होगा? 55 में नहीं आएगा भाई, 1000 में आ जाएगा, 1000 में नहीं आएगा, 5000 में आ जाएगा। जो बच्चा टॉप पे आने के हिसाब से तैयारी करता है, जो बच्चा टॉप पे आने के हिसाब से तैयारी करता है, वो टॉपर भले ही ना हो लेकिन वो फेल नहीं हो सकता, मेरी गारंटी है। तो आप इस अपॉर्चुनिटी को भुनाइए, मजा आ जाएगा। सिलेक्शन हर कीमत पर लेकर चलिए। आपको एक बात बताता हूं मैं, आप अगर ये कोशिश कर सकें तो ना केवल आपका सिलेक्शन होगा बल्कि आपको अपना सिलेक्शन होता हुआ नजर भी आएगा। अब देखो, एक दिन भी वेस्ट करें तो वो बच्चे मेरे को पसंद ही नहीं है। मुझे लगता है सीरियसली पढ़ने वाले होने चाहिए। इससे फर्क नहीं पड़ता कि आपकी इंटेलिजेंसी का लेवल क्या है, आपकी नॉलेज का लेवल क्या है। मैंने, माफ कीजिएगा, लेकिन बहुत ही इंटेलिजेंट बच्चों को फेल होते देखा है, और मैंने एवरेज और बिलो एवरेज और बिल्कुल ऐसे जिनको कुछ नहीं आता ऐसे बच्चों को खूब पास ही नहीं टॉप करते भी देखा है, क्योंकि मैटर करता है आपकी सीरियसनेस क्या है। अब जरा देखिएगा मेरे कहने से क्या करना है आपको। आज 10 अक्टूबर है और अगर आप आज ये वीडियो देख पा रहे हैं 10 अक्टूबर को, टेंथ अक्टूबर, अगर अपन देखें तो अक्टूबर, ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा, अक्टूबर में मेरे को 21 डेज मिल पा रहे। अगर मैं इस 10 अक्टूबर को छोड़ रहा हूं तो अक्टूबर 31 दिन का होता है, क्योंकि शाम को आपको वीडियो मिल रहा है। आज का दिन अपन छोड़ते हैं, सबकी अपनी प्लानिंग। 11 तारीख से लीजिएगा तो 11 तारीख से अक्टूबर में 21 दिन है, नवंबर, नवंबर में आपको 30 दिन मिलते हैं। अब आप कहेंगे सर 4 नवंबर की दिवाली है, उस दिन पढ़ते थोड़ी हैं, 5-6 दिवाली का माहौल है। ध्यान दीजिएगा, पिछले साल 2020 में हम लोगों ने railway का एनटीपीसी का बैच लॉन्च किया हुआ था, अनाउंस किया हुआ था। मैंने दशहरे के दिन भी वीडियो डाला था बना करके, एक एक घंटे के वीडियो डालते थे, एक घंटा reasoning, एक घंटा maths. आप डेट देख लीजिएगा पिछले साल की, दिवाली के दिन भी दोनों क्लास आई थी, गोवर्धन के दिन भी आई थी, भाई दूज के दिन भी आई थी, और लगातार आई थी करीब करीब ढाई तीन महीने तक, एक दिन भी मिस नहीं हुआ, चाहे सैटरडे हो चाहे संडे हो, सातों दिन। तो आप देखो, मैं तो एस्टेब्लिश्ड हूं तो मेरे में सीरियसनेस है क्योंकि मैंने कमिटमेंट कर लिया था, तो आप में तो कमिटमेंट होना ही चाहिए अपने आप के प्रति। बस आप इसको जोड़िए जरा, दिसंबर अपन ग्रेस ले लेंगे। इस 51 दिनों में सिर्फ आपको एक काम करना है, वो एक काम आपसे बाकी के सारे काम करवा लेगा। क्या करना है आपको? आप कल से रेगुलर बेसिस पर Mock test लगाइए। मैं आपसे बात करूंगा 10-15 दिन बाद, 10-15 पेपर करके तो, करके तो देखो आप, फिर मैं आपको बात करूंगा आप कैसे कर रहे हो और उस पेपर को और कैसा करना चाहिए। आप जब पेपर करेंगे, पेपर कैसे अटेम्प्ट करना है उसका मैं वीडियो बना दूंगा बैंकिंग के लिए स्पेशली। बट आपको क्या है, आपको देखना है कि जैसे मान लीजिए maths में आपके सपोज कि 20 सही हो गए स्टार्टिंग के अंदर और 5 क्वेश्चन गलत हो गए, 10 आपने छोड़ दिए सपोज ब्लैंक, reasoning में क्या हुआ, reasoning में मान लीजिए 22 क्वेश्चन ठीक हो गए और मान लीजिए 7 क्वेश्चन आपके गलत हो गए और या मान लीजिए 6 क्वेश्चन आपने छोड़ दिए। इंग्लिश के अंदर मान लीजिए सपोज आपके 15 क्वेश्चन सही हो गए और आपके 10 क्वेश्चन गलत हो गए मान लीजिए और 5 क्वेश्चन आपने छोड़ दिए। तो ये पहला पेपर है आपका। इस पहले पेपर का एनालिसिस कीजिए, जान लगा दीजिए इसके अंदर। एक घंटे का टाइमर है, टाइमर लगाओ, एक घंटे का मतलब एक घंटे में करके देखो क्या स्थिति है। स्ट्रिक्टली बंद एक घंटा, वैसा ही स्ट्रिक्ट माहौल रखो जैसा exam में होता है। कुछ पेपर ऑफलाइन करो, बाकी सारे ऑनलाइन करो। अब, अब असली काम क्या होगा, इसका एनालिसिस करना अच्छे से, पूरे के पूरे 100 क्वेश्चन जो सही हुए, तरीका क्या अपनाया था, जो गलत हो गए तो क्या मिस्टेक हुई, और जो छोड़ दिए तो क्यों छोड़े, नहीं आते तो आप सीखो इसको। अगर मॉडल पेपर की बात करूं तो मॉडल पेपर बाद में कीजिएगा, पहले वो पेपर उठाइए जो आए हुए पेपर हैं, ताकि आप रियलिटी के साथ कर सकें। जब 2020 का, 19 का, 18 का, 17 का पेपर आप देते हैं और आपके जो मार्क्स आते हैं और आप देखते हैं कि उस वक्त इतनी कट ऑफ गई थी इस स्टेट से और आपके मार्क्स कितने आ रहे होते, तो आपको अपनी रियलिटी दिखती है। ये जो Mock test है ये आपको बिल्कुल आईने के सामने खड़ा कर देते हैं, आपकी सच्चाई बता देते हैं और स्लैंग लैंग्वेज में कहूं तो हमारी औकात सामने आ जाती है, हम कहां स्टैंड करते हैं, उस हिसाब से लगातार सुधार करेंगे। इसके साथ साथ जिन जिन चैप्टर्स में आपकी स्ट्रेंथ है उसको और अच्छा करो, वीकनेस है वीकनेस को दूर करो, अपडेट करते रहो। गणित में कहां कहां पर दिक्कत आती है उन उन चैप्टर्स में और बारीकी में जाओ, reasoning में कहां दिक्कत आ रही है उसमें जाओ। लगभग सारे चैप्टर्स, चाहे सिलोजिज्म हो, चाहे इक्वलिटी इनइक्वलिटी हो, चाहे पजल्स हो, ब्लड रिलेशनशिप हो, फैमिली की बात हो, आपका रैंकिंग हो, सारी की सारी चीजें मैंने ऑलरेडी बेस्ट तरीके से devotion के यूट्यूब चैनल पर डाली हुई है, आप उसका फायदा जरूर उठाइएगा। तो अभी आप इतना ही रखते हैं, लगातार लगातार और लगातार कोशिश करते रहिए और ये मत प्लान बनाइए कि मैं 3 दिन बाद में इस काम को शुरू करूंगा, वो 3 दिन कभी आते ही नहीं है। इसलिए जो काम करना है वो अभी से कीजिए। और मैं आपको संदेश दे रहा हूं आपके लिए, रविवार को हर संडे को सुबह 10 बजे एक मोटिवेशन का चैनल और बना हुआ है मेरा, मेरे ही नाम से, mahendra khandelwal, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर इसी वीडियो के। आप उसको सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि वो मैं स्पेशली यूथ के लिए, कॉम्पिटिशन्स की तैयारी करने वाले बच्चों के लिए बनाता हूं। जैसे कल जो आने वाला है उसका टाइटल है डर के आगे जीत है, और आप देखिएगा आपको मजा आ जाएगा, हर चीज हर बारीकी से, क्योंकि कहते हैं ना गाड़ी की रफ्तार, गाड़ी की रफ्तार केवल और केवल आपको एक्सीलेटर जो है ना उस पर प्रेस करने से नहीं आती है, कभी-कभी गियर चेंज करने से भी आती है। तो हमारा केवल स्मार्ट करने, करने का तरीका वो हमें हार्डवर्क करने वालों से बहुत आगे लेके चला जाता है। हमें क्वांटिटी की नहीं क्वालिटी की जरूरत होती है। इन सबको लेकर के फिर अपन बात कर लेंगे। आज अपन इतना ही रखता है, वो अच्छा लगता है तो इसको मैक्सिमम लोगों में सर्कुलेट करें ताकि सबको इन चीजों का फायदा मिलना चाहिए। चलिए आज के लिए इतना ही। मेरी शुभकामनाएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। आप कमेंट करके मुझे बताइए किन किन चीजों पे आप स्ट्रेटेजी को लेकर वीडियोस और चाहते हैं। आज का सेशन देखने के लिए thank you very much.